नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज राय। आज हम बात करेंगे औषधीय पौधा आयापान के बारे में। इसका वैज्ञानिक नाम है eupatoriumtriplinerve. इसका, इसकी फैमिली है एस्टेरेसी। अंग्रेजी में आयापान, संस्कृत में विशल्यकर्णी, हिंदी में आयापान, गुजराती में, मराठी में आयापान कहा जाता है, बंगाली में विशल्यकारणी, आयापान, अजापर्ण। इसका परिचय है। आयापान वास्तव में अमेरिका का आदिवासी पौधा है, परंतु अब संपूर्ण भारतवर्ष में बगीचों के अंदर उगाया जाता है। बंगाल में विशेषतः यह रोपा हुआ और जंगली दोनों अवस्थाओं में प्रचुरता से होता है। इसका बाह्य स्वरूप है आयापान के सुगंधित गुल्म, यानी दो से चार इंच लंबे मालाकार रक्ताभ अभिमुख क्रम में तीन स्पष्ट शिराओं से युक्त तीव्र गंधी, मसलने पर तीव्र सुगंध आती है। पुष्प नीलाभ मुंडकों में, फल पंचकोणीय एवं रुंधित होते हैं। इसका रासायनिक संगठन है। आयापान की पत्तियों में एक उड़नशील तेल पाया जाता है। सूखी पत्तियों में एक क्रिस्टलाइन तत्व तथा ताजी पत्तियों में आयापान एवं आयापानिन नामक दो क्रिस्टलाइन स्वरूप में तत्व पाए जाते हैं, जिनमें तीव्र रक्त स्तंभक गुण पाया जाता है। इसके गुणधर्म है यह व्रण को भरने वाला, रक्त स्राव को रोकने वाला तथा रक्त अतिसार, रक्त प्रदर और रक्त अर्श, रक्तार्श आदि में, यहाँ तक कि आमाशय में होने वाले रक्त स्राव में या शरीर के किसी भी भाग से गिरने वाले रक्त को रोकने के लिए इसके पत्तों का रस बहुत लाभदायक है। इसके औषधीय प्रयोग हैं अर्श में, यानी बवासीर में, पाइल्स में इसके पत्तों को पीसकर लगाना है तथा स्वरस इसका रस, पत्तों का रस निकालकर दस से बीस एम एल दिन में दो तीन बार पीने से चमत्कारी लाभ होता है। यदि बमन है, उल्टी है, तो इसके पंचांग के गर्म काढ़े को अधिक मात्रा में देने से बमन हो जाती है तथा दस्त लग जाते हैं। इसको विरेचन के लिए प्रयोग करना चाहिए। इसके, इसमें पौष्टिक है। इसके पत्तों का रस अल्प मात्रा में, यानी बहुत कम मात्रा में पीने से बहुत बलवर्धक होता है। यदि ज्वर है, मलेरिया है, तो इसके 20 ग्राम पत्तों को 200 ग्राम जल में फांट बनाकर गरम दिन गरम गरम दिन में दो तीन बार पिलाने से लाभ होता है। इसका फांट पित्त ज्वर में बहुत लाभदायक है। इसके बाह्य प्रयोग हैं व्रण तथा रक्त स्राव में इसकी पत्तियों को पीसकर लेप करने से आराम होता है। यदि कीट दंश है, कोई भी जीव जंतु काट लेते हैं छोटे मोटे, तो जहरीले कीड़ों के दंश पर इसका लेप करने से वेदना शांत होती है। रक्त स्राव है, खून का बहना है, कहीं भी रक्त स्राव होने पर इसकी पत्तियों को पीसकर लगाने से तथा पत्र स्वरस 10 से 20 ग्राम की मात्रा का मौखिक रूप से सेवन सेवन करने से रक्त स्राव बंद हो जाता है। यदि घाव है, शस्त्र का कितना भी गहरा घाव लगा हो, इसके पत्तों को पीसकर लगाने से तथा पत्र स्वरस 5 से 10 एम एल दिन में 3-4 बार पीने से गहरे से गहरा घाव बहुत जल्दी भर जाता है। मलेरिया ज्वर में 20 ग्राम पंचांग को 400 ग्राम पानी में पकाकर चतुर्थांश शेष रहने पर 5 से 10 एम एल की मात्रा में काढ़ा सुबह शाम पिलाना मलेरिया ज्वर में बहुत लाभकारी है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।